फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे और सरस्वती के सुपर किचन में आप सबके बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के लिए बहुत अच्छी रेसिपी लाए हैं, वो है सत्तू का पराठा, जिसके लिए हमने लिया है एक कटोरी चना सत्तू और इसमें हमने एक मीडियम साइज़ प्याज बारीक काट के ले लिए हैं और ये हम लिए हैं हरी मिर्च तीन चार है और हमारा चार पाँच कलियाँ लहसुन के हैं, जिसे हमने बारीक कूट लिया है। बारीक क्या इधर उधर ही कूटी है, दिख ही रही है। तो और नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। और इसमें बाकी और चीज़ें डालेंगे जो हैं, ये है थोड़ी सी कुटी लाल मिर्च दरदरी कुटी हुई है और ये अचार वाला मिर्चा है, जो होता है ना भरा हुआ मिर्चा, वही है अचार वाला। और हम डाल रहे हैं साथ साथ धनिया की पत्ती और इसमें हम डालेंगे इसका सबसे मेन मटेरियल जो है सरसों का तेल। तो दो बड़ा चम्मच हमने डाल दिया सरसों का तेल और इसे हम अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से मिलाना बहुत ज़रूरी होता है मसाले के साथ। और ये जो भरुआ वाला मिर्चा वाला है ना अचार, ये बहुत ही अच्छा लगता है इसके साथ, खट्टे मीठे थोड़ा होते हैं तीखे तो बहुत टेस्टी लगता है, इसे ज़रूर डालिए। अगर ये नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हो। और इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे और आटा तैयार करेंगे। तो आटा हमने तैयार कर लिया है, क्योंकि आटा तो सभी को आता है, तो बिल्कुल सिंपल सा आटा है, इसमें कुछ भी डाला नहीं है, ऐसे ही है जैसे रोटी के लिए हम बनाते हैं। और इसे हम भर के दिखा रहे हैं आपको। देखिए इस तरह से भर दीजिए आप, जैसे आलू का बनाते हो, गोभी का बनाते हो, सेम उसी प्रक्रिया है इसमें भी। तो इस तरह से आप भर दीजिए, इसमें बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और जल्दी बन जाते हैं, बहुत कम समय में झटपट बनने वाले नाश्ते हैं ये। और इसे हम बेल के दिखा रहे हैं आपको, इस तरह से बेल लीजिए। अच्छा, ना हम ज़्यादा मोटा बेलेंगे ना पतला बेलेंगे, मीडियम साइज हमारा रहेगा। और दोनों पूड़ी हम अपना बेल के रखते हैं, इस तरह से बेल लेंगे। और इसमें हम लगा रहे हैं सूखा आटा, बिना सूखा आटा लगाए ये चिपक जाएगा तो हमारा सत्तू निकल जाएगा। तो ये हम सूखा आटा लगाए। तवा हमारा बिल्कुल गर्म है, अब हम इसमें डाल देंगे अपने पराठे। तो ये देखिए हमने पराठा इसमें डाल दिया और पलट दिए हैं। और इसे सेकने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना है, इसमें ऐसे हम अच्छे से सेकेंगे, क्योंकि सेकने में जो कंजूसी करेंगे तो अंदर हमारा जो मटेरियल है वो कच्चा रह जाएगा, तो स्वाद नहीं आएगा। तो इसे हम मध्यम आंच पे ही सेकेंगे। और हम इसमें लगा रहे हैं देसी घी। तो देसी घी जब हम लगाएंगे ना तो मध्यम आंच पे ही लगाएंगे, नहीं जलता है तो खुशबू भी अच्छी नहीं आती है और स्वाद भी बिगड़ जाता है। तो हम लगा रहे हैं देसी घी।
आराम से इसमें लगाइए, कोई हड़बड़ी नहीं, आराम से बनाइए। और बहुत कम समय में ये बन जाता है और पराठा हमारा बिल्कुल रेडी है। कितना कलर बढ़िया लग रहा है ना? देखिए, इसे हम बाद में लगाएँगे, इसमें थोड़ा बटर भी लगाएँगे क्योंकि बटर से बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है, इसका स्वाद बढ़ जाता है तो हम लगाएँगे इसमें बटर। तो हो गया हमारा पराठा, हम दूसरा जो पराठा बनाए वो भी डाल देंगे। बच्चों के टिफ़िन है, लंच है, कैसे भी करके इसे आप खा सकते हो, चाय नाश्ता के साथ, सब्ज़ी के साथ, जैसे आप चाहो इसे खा सकते हो। बहुत आसानी से बनने वाला रेसिपी है, बिना झंझट के फटाफट बन जाता है। इस तरह से हम दोनों पराठे अपने तैयार कर लेंगे। और हमारा ये पराठा बिल्कुल आप थोड़ा सा भी आपके लिए यूजफुल है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पे दबाइए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आप पराठे कब बना रहे हो और बनाए थे तो कैसा बना था। और ये देखिए हमारा ये भी पराठा रेडी हो गया है। अब हम सर्व करके दिखा रहे हैं। तो देखिए हमने सर्व कर दिया है, बिल्कुल प्लेटिंग कर दिया है। तो प्लेट में कैसे दिख रहे हैं बटर के साथ, बहुत टेस्टी लगेंगे।